नमस्कार दोस्तों, हम लोग summary का सीरीज तेईस दो इम्पोर्टेंट दो इम्पोर्टेंट समरीज हम लोग क्या किए हैं, पढ़ चुके हैं, भारत इज माई होम और अ पिंच ऑफ स्नफ। ये 2023 के नज़रिए से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो हम लोग क्या करेंगे, आ, मतलब अच्छे से याद कर लेंगे। अगर आप लोग देखें जाके तो वीडियो देख सकते हैं, का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और ठीक है, तो आज हम लोग ये the artist summary पढ़ेंगे। The artist summary साल के लिए 2023 बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप लोग याद करके, कोई भी summary हम लोग को 100 से 120 वर्ड में होता है, ठीक है, 100 से 120 वर्ड में हम लोग को जवाब देना होता है। अगर ये 120 से ज़्यादा है तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं, कोई दो लाइन आप इसको हटा दीजिएगा, आप आराम से मतलब समझ जाइएगा ना, समझा रहे हैं तो आप समझ जाइएगा कि कौन से लाइन को हटा देना है, कौन सा ज़रूरी नहीं, तो आप हटा सकते हैं। तो हम इसको समझा रहे हैं और आप इसको कर लीजिएगा बढ़िया से, नोट करके इसको याद कीजिए। चलिए, the artist the story compose by the Japanese writer shiga nayoa, ठीक है, shiga nayoa, shiga नोया, इसको पढ़ेंगे shiga नोया, ठीक है। तो ये shiga नोया द्वारा रचित एक कहानी है, ठीक है। The artist जो है एक shiga नोया द्वारा रचित कहानी है। This story shows the old thinking of teacher and parents who are the student. यह कहानी जो है छात्रों के प्रति शिक्षक और माता-पिता की पुरानी सोच को दिखाती है। क्या लिख दिया हुआ है यहाँ पे, थिंकिंग ऑफ टीचर, मतलब ओल्ड, ओल्ड थिंकिंग, मतलब पुराने विचार के शिक्षक और माता-पिता हैं इस छात्र के लिए, ठीक है। तो उसी की कहानी हमको इसमें पढ़ना है। तो शिक्षक और माता-पिता सोचते हैं, the teacher and parents think that spending time except study is only wasted time. और उनके शिक्षक और माता-पिता का यही सोच है कि पढ़ाई को छोड़कर कहीं और समय बिताना केवल समय बर्बाद करना है। है आ, मतलब पहले के लोग सोचते थे कि नहीं पढ़ना है तो सिर्फ पढ़ाई करो, ना कूदना नहीं है, वही तो उसको बेस्ट टाइम समझते थे, पढ़ाई के अलावा दूसरा कोई काम करने नहीं देते थे। तो वही सोच को इस कहानी में दिखाया गया है।
इन दिस स्टोरी यानी इस कहानी में सेबी सेबी नाम का एक बालक था जो बारह साल का था। बारह साल का एक स्कूल जाने वाला स्टूडेंट था, छात्र था, ठीक है, छात्र है जो क्या है, who was great passionately passionately interested in collection gourds, ठीक है, जो बड़े चाव से लौकी की तरह दिखने वाले एक प्रकार का गुद्देदार फल इकट्ठा करने में रुचि रखता था। लौकी की तरह जो दिखता था उसको वो क्या करता था, गॉड्स, कलेक्टिंग गॉड्स, गॉड्स में होता लौकी, तो लौकी की तरह दिखने वाले जितना भी उसको फल दिखाई देते थे, गुद्देदार फल, उसको इकट्ठा करने में वो रुचि दिखाता था, रुचि रखता था। ठीक है, he is not interested in studying and playing with the students, ठीक है, वो उसे छात्रों के साथ अध्ययन करने और खेलने में कोई दिलचस्पी नहीं। क्या का उसका रुचि क्या था, वह लौकी की तरह दिखने वाले या लौकी की तरह दिखने वाले जो गुद्देदार फल है उसको कलेक्ट करना उसका रुचि था, लेकिन वह क्या है, अपने दोस्तों के साथ खेलता कूदता नहीं था और ना ही पढ़ता था, तो उसको दिलचस्पी नहीं थी। ठीक है, उसके बाद after class he usually wandered about the town looking for gourds. कक्षा के बाद मतलब क्लास जब खत्म हो जाता था तो वह आमतौर पर लौकी की तलाश में, वह आमतौर पर क्या करता था, लौकी की तलाश में ही घूमने लगता था, शहर के आसपास बाजार में घूमता था, ठीक है, घूमता था। He would sit cross legged in the corner of the living room working on his newly acquired fruit. चलिए अब आइए समझ इसको। वह अपने घर के कमरे के कोने में, ठीक है, अपने घर के कमरे के कोने में, corner of the living room, ठीक है, घर के अपने कमरे के कोने में पैर पर पैर रखकर, सिट क्रॉस लेग्ड मतलब क्या होता है, पैर पर पैर रखकर अपने लाए हुए नए फल पर काम करता है। जो उसने फल लाया था, नया फल, उस पर वह काम करता नजर आएगा, मतलब उस तरह से नजर आता है वो। चलिए अब आगे देखते हैं। He used to walk everywhere in the search of gourds, but his father didn't like his son's work. ठीक है, मतलब कि वह हर जगह लौकी की तलाश में घूमता था, एवरीवेयर मतलब हर जगह घूमता था, लेकिन मतलब लौकी की तलाश, सर्च ऑफ गॉड्स मतलब लौकी की तलाश में वो घूमता था, लेकिन उसके पिता ने अपने बेटे के काम को पसंद नहीं किया, हिज सन्स वर्क, ठीक है, नहीं किया। Whatever Sebi was doing, यानी जो सेबी कर रहा था, जो सेबी कर रहा था उसको पसंद नहीं कर रहे थे उसके पिता, ठीक है, what are Sebi was doing तो पसंद नहीं कर रहे थे।
फिर उसके बाद he wanted his son to give up this unwanted was, ठीक, वह चाहता, मतलब उसके पिताजी चाहते थे कि उसका बेटा इस अवांछित काम को छोड़ दे। उनके पिताजी चाहते थे कि उसका जो बेटा है यह इस अवांछित काम को, जो मतलब वो नहीं चाह रहे हैं वो काम वो ना करे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, Sebi, Sebi's father didn't want to listen to any complaints of his son. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका क्या मतलब हो सकता है। हाँ, तो उसके बाद है सेबी के पिता जो हैं, सेबी के जो पिता हैं वो क्या है, अ, he wanted to his son to give up this unwanted. Sebi's father didn't want to listen to any complaint, और मतलब अपने बेटे का कोई भी शिकायत सुनना नहीं चाहते थे, ठीक है। वो अपने सेबी के पिताजी जो हैं वो अपने बेटे का कोई भी शिकायत अप-, सुनना नहीं चाहते थे। अब आइए, one day Sebi purchase an attractive gourd from an old woman and goes to school with it. तो, अ, एक दिन सेबी एक बूढ़ी औरत से, ठीक है, one day Sebi purchase an attractive gourd, मतलब जो देखने में काफ़ी आकर्षक लौकी था उसको बूढ़ी औरत से क्या किया, खरीद लिया, ठीक है, खरीद के वह स्कूल ले गया उसको, अपने साथ वो स्कूल ले जाता है उसको, लौकी को, ठीक है। वह फिर उसके बाद क्या है, he start polishing it under his desk but Sebi is caught red handed by his class teacher. हाँ, अब यहाँ पे वो पकड़ा गया कि वह इसे अपने डेस्क के नीचे चमकाने लगता है, पॉलिशिंग करने लगता है, मतलब चमकाने लगता है, लेकिन, अ, सेबी अपने वर्ग शिक्षक के सामने रंग हाथ पकड़ा जाता है। ऐसा करते हुए उसके टीचर क्या है, पकड़ लेते हैं उसके। The teacher become very angry with Sebi. इस काम के लिए शिक्षक जो थे वो सेबी से बहुत नाराज हो गए, बहुत क्रोधित हो गए, गुस्सा हो गए। The teacher took the gourd with him and followed Sebi to his home and complain to his parents against Sebi. अब उनके घर पे गए, मतलब शिक्षक जो है लौकी के साथ उसको ले गए घर। तो शिक्षक अपने साथ लौकी लेकर सेबी के घर पर गए और सेबी के खिलाफ उसके माता-पिता से शिकायत की, ठीक है, शिकायत की। अब चलिए शिकायत की तो अब देखिए क्या होता है अब उसके साथ, बच्चे के साथ। अब आइए देखते हैं। The parents of Sebi scolded him very badly and broke all the gourds. के पिताजी काफ़ी गुस्सा हो गए और उसको बुरी तरह से डांटा और सभी लौकी को हथौड़े से तोड़ दी, ठीक है, ब्रोक ऑल द गॉड्स। मतलब सेबी को स्कॉल्डेड में होता है डांटना, ठीक है, डांट दिया, बहुत बुरी तरह से डांटा गया और उसके सारे लौकी को तोड़ दिए, ठीक है, सारे लौकी को तोड़ दिए।
अब उसके बाद एट लास्ट यानी अंत में by forcibly he made his to give up that work and that things. अंत में जबरन उससे उस काम और उस चीज़ को छोड़ देने के लिए मजबूर किया गया। ठीक है, बेचारे को बहुत मजबूर किया गया कि नहीं इसको काम छोड़ देना है। ठीक है, बहुत प्रेशर डाला गया। फिर उसके बाद thus we see that the teacher and parents didn't care for the interest of the child. ठीक है, इससे क्या पता चल रहा है कि इस प्रकार हम देखते हैं कि शिक्षक और माता पिता ने बच्चे के हित की परवाह नहीं की, बच्चे के हित की परवाह नहीं की, उसका जो इंटरेस्ट था उसमें उनके माता पिता ने उसका साथ नहीं दिया। तो ये क्या हो गया, दिस मतलब द दिस इज, यहाँ पे दिस लिखना चाहिए था, this is an unjustice injustice, this is an injustice to children. यह बच्चे के साथ अन्याय था, इनजस्टिस मतलब अन्याय, अन्याय था। भाई जो बच्चे का इंटरेस्ट है उसमें आप उसका साथ दीजिए, तभी वो बच्चा आगे बढ़ेगा, नहीं तो उसको ज़बरदस्ती अपना काम थोप दीजिएगा तो वो सही से काम नहीं कर पाएगा। चलिए धन्यवाद। और बाकी सारा जो हंड्रेड मार्क्स का जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका इंग्लिश का, उसमें जो भी प्रो जो भी इम्पोर्टेंट होगा इस वीडियो चैनल पे आपको मिलेगा इस हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है। तो इसमें मिलेगा, आप इस चैनल के साथ रहिएगा, ठीक है।